Hi friends, welcome back in my YouTube channel Arun Academy. आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल Arun Academy में हार्दिक स्वागत है। चलिए आज का हम बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर चलते हैं, जो कि है प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत। ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि कई बार प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा गया है, वो चाहे टेट का हो या सुपर टेट का हो या फिर सी टेट का हो या किसी भी प्रकार का एग्जाम हो, उसमें बहुत ही बार क्वेश्चन पूछे गए हैं। चलिए देखते हैं इसके बारे में क्या होता है हमारा प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत। प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत क्या होता है कि इसमें जो है इस सिद्धांत का सब सबसे पहले पूछा जाता है क्वेश्चन कि इस सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था। ठीक है, तो प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत जो है वो थार्नडाइक जी ने दिया था। इनका थार्नडाइक जी ने बताया था इस नियम के अंतर्गत कि इस, इस नियम में इन्होंने बताया था, इस सिद्धांत में इन्होंने ये बताया था कि अगर कोई व्यक्ति प्रयास करता है और वो असफल होता है तो धीरे-धीरे वो सफलता की तरफ या सफलता को प्राप्त कर सकता है। ठीक है, अर्थात चलिए देखते हैं हम इनका जो थार्नडाइक जी का ये सिद्धांत था प्रयास, प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत, वो क्या था। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं। तो इस सिद्धांत का प्रतिपादन जो है किसने किया था? थार्नडाइक जी ने किया था। ठीक है, इस सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? थार्नडाइक ने किया था। इन्होंने अपना प्रयोग बिल्ली पर किया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन क्या है इंपॉर्टेंट कि प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था। ठीक है, तो किसने किया था? थार्नडाइक जी ने किया था। दूसरा क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है कि थार्नडाइक जी ने अपना प्रयोग किस पर किया था? तो इन्होंने अपना प्रयोग किस पर किया था? एक बिल्ली पर किया था। चलिए अब हम जानते हैं, देखते हैं कि इन्होंने अपना प्रयोग किस प्रकार से किया था। बिल्ली पर किया था तो किस प्रकार से किया था, चलिए देखते हैं। तो इन्होंने क्या किया था, सबसे पहले एक समस्या नामक बॉक्स लिया। ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन मिलता हुआ कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन क्या मिला कि इन, इनके इन्होंने जिस बॉक्स का प्रयोग किया था उस बॉक्स का क्या नाम था, तो समस्या नामक बॉक्स था। तीन पॉइंट बहुत ही क्लियर होने चाहिए क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पहला पॉइंट क्या कि प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत किसने दिया था, तो थार्नडाइक जी ने दिया था। दूसरा कि इन्होंने अपना प्रयोग किस पर किया था, तो बिल्ली पर किया था। ठीक है, अगर याद करना चाहते हैं तो ऐसे भी याद कर सकते हैं, थार्नडाइक क लास्ट में क्या आया क, और बिल्ली को इंग्लिश में क्या कहते हैं कैट, अर्थात थार्नडाइक की क से कैट हो गया। ठीक है, अर्थात इस प्रकार से भी हम इसे याद कर सकते हैं। ठीक है, चले आगे देखते हैं। तो इन्होंने सर्वप्रथम क्या किया था, एक समस्या नामक बॉक्स लिया जिसमें इन्होंने एक भूखी बिल्ली को एक पिंजरे के अंदर बंद कर दिया। ठीक है, इसके पश्चात इन्होंने क्या किया, पिंजरे के बाहर एक मछली रख दी। मछली को देखकर बिल्ली पिंजरे के अंदर कूदती है। ठीक है, अब देखिए अगर कोई व्यक्ति भूखा होगा और उसके सामने भोजन रखा जाएगा तो वो क्या करेगा, बार बार प्रयास करेगा, उछलेगा, कूदेगा, इधर उधर छलांग मारेगा, दौड़ेगा, भागेगा।
अर्थात वो भोजन को पाने के लिए कोई भी हद तक या किसी भी हद तक वह कोई भी कार्य कर सकता है, ठीक है। तो क्या होता है कि वो जब बिल्ली जो थी वो पिंजड़े के अंदर कूदने लगी, छलांग लगाती है, जिसके कारण पिंजड़े पिंजड़े की जो सिटकनी होती है वो क्या होती है, खुल जाती है और वह बाहर आ जाती है तथा भोजन अर्थात जो मछली रखी हुई थी उसको क्या करती है, खा लेती है। धीरे धीरे वह प्रयास करती रहती है तथा भूलती रही, परंतु लगभग सौ प्रयोग के पश्चात, कितने प्रयोग, सौ प्रयोग के पश्चात उसने क्या किया, जो है उसने सिटकनी खोलना सीख लिया, ठीक है। कितने, सौ प्रयोग के पश्चात उसने क्या किया, सिटकनी खोलना सीख लिया। अतः वह सिटकनी खोलकर बाहर आ जाती थी और भोजन को खा लेती थी, ठीक है। अर्थात इस प्रकार से कहा जाए तो बिल्ली ने क्या किया, बार बार सिटकनी खोलने का अभ्यास किया और जिसके पश्चात उसने क्या किया, या प्रयास किया और इसके पश्चात वो क्या हुई, पहले असफल रही, परंतु इसके पश्चात वो क्या हुई, सफल हुई। इस प्रकार से इस सिद्धांत का जो इस सिद्धांत का जो इस प्रकार यह सिद्धांत जो है पूरी तरीके से अपना कह लीजिए महत्व को स्थापित करते हुए पूरा हुआ। अर्थात जो ये सिद्धांत दिया गया था बहुत ही महत्वपूर्ण था और बहुत ही रुचिकर था। इसके माध्यम से लोग जो है किसी भी कार्य को प्रयास करके और उसमें जो होने वाली गलतियाँ हैं अगले प्रयास में उन्हें दूर करके उस कार्य को करना सीख गए। अर्थात बिल्ली जो थी उसने क्या किया कि भूखी होने के कारण उसने बार-बार अभ्यास किया, जिसके कारण वह सिटकनी खोलना उसने सीख लिया। अर्थात यही कहना है कि अगर हम किसी कार्य को करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें बार-बार प्रयास करना चाहिए, जिसके पश्चात हम क्या कर सकते हैं, कोई भी कार्य आसानी पूर्वक सीख सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो please like, share, comment and subscribe to our YouTube channel Arun Academy.
Arun Academy छत पर।